दोस्तों, अभी हाल ही में Delhi High Court के द्वारा एक इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट दिया जाता है और उस वर्डिक्ट में यह कहा गया कि Sapinda Vivah, सपिंडा मैरिजेस जो हैं उनको हम अलाउ नहीं करते हैं, जो कि हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955 के तहत बिल्कुल बैंड है। तो ये जो मुद्दा है इसमें आपके दिमाग में एक क्वेश्चन उठ चुका होगा कि ये सपिंड मैरिज होती क्या है और Delhi High Court ने ये बात क्यों कही। और कहने की बात यहाँ पर यह है कि रीअफर्म्ड, दैट मीन्स पहले भी कोर्ट के ऐसे कई वर्डिक्ट्स हैं जिनके तहत ये कहा जा चुका है कि वाकई में जो हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955 है उसमें एक सेक्शन है, दैट इज सेक्शन 5 क्लॉज फिफ्थ, उसमें सपिंड मैरिजेज को बैन किया हुआ है और उसको Delhi High Court ने एक बार फिर से ठप्पा लगा करके बोल दिया कि ये बिल्कुल वैलिड है और यहाँ पर सपिंड शादियों को हम अलाउ नहीं करेंगे। तो मुद्दा यहाँ पर पूरा हम डिटेल में समझने वाले हैं कि सपिंड मैरिज होती क्या है, क्या प्रोविजंस है, क्या डेफिनेशंस हैं, क्यों इनको एक तरीके से समाज में लाने की, लाने के लिए रोकने की कोशिशें की जाती है, उसके कारण भी समझेंगे। और अगर कोई सपिंड मैरिज कर भी लेता है तो क्या उन मैरिजेस को अलाउ किया जाता है या नहीं। ये हमारे कुछ सवाल रहने वाले हैं और इन्हीं सवालों को हम कॉन्स्टिट्यूशन के छाते के नीचे रहते हुए समझने की कोशिश करेंगे। ये आपके लिए, सोसाइटी के लिए भी बहुत हेल्पफुल रहने वाला है आर्टिकल। चलिए देखो, मुद्दा है कि सपिंड मैरिज को रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। कोर्ट के द्वारा साफ-साफ एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कह दी गई, वो ये कि देखो, नो डाउट शादी एक इंडिविजुअल अपनी चॉइस से करता है, बट जहां पर मुद्दा चॉइस का आ गया ना, वहां पर आप रेगुलेशन की एक्सपेक्टेशन तो रखो, क्योंकि जब आप अपनी इच्छा से कुछ भी करना चाहते हो, किसी को कुछ कहना, किसी से कोई बात करना, तो वहां पर कुछ रेगुलेशंस लगाने ज़रूरी है। अदरवाइज आप अपनी मनमानी अगर करते चले जाओगे तो सोसाइटी के लिए खतरा हो सकता है। तो ऐसी परिस्थितियों में ये जो इंसेस्टुअस मैरिजेज है, रिलेशनशिप है, जिसको हम यहाँ पर सपिंड मैरिज बोल रहे हैं, जिसको समान गोत्र शादियां भी बोलते हैं, जिसमें सिंपल सी बात है कि पिताजी के रिश्तेदारी और माताजी के रिश्तेदारी को ध्यान में रखते हुए अगर आप, आप शादी करते हो तो वो सपिंड शादियों की डेफिनेशन में आता है या नहीं, ये देखने वाली बात होती है और उस चीज़ को रेगुलेट करना समाज की ड्यूटी है। अदरवाइज समाज में कुछ इस तरीके की शादियां भी चल रही हैं जो कि कहीं ना कहीं अभी तक कानूनन तौर पर अप्रूव्ड नहीं है, और अगर सपिंड शादियों को आपने अप्रूव कर दिया तो ये प्रॉब्लम आगे फिर दूसरी शादियों तक भी पहुंच सकती है। अब देखो, मा-, मामला ये आता है कि सपिंड शादियां क्या होती हैं। देखो, इसका सिंपल सा तरीका है कि अगर एक कपल, लड़का और लड़की, दोनों अपनी क्लोज रिलेशनशिप में, मानो कि खून के रिश्ते में हैं, तो वो शादी नहीं कर सकते। इस तरीके का प्रोविजन आप देख सकते हो। आपके सामने हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955 है, उसके तहत उसमें सेक्शन 3 डिफाइन करता है कि सपिंड मैरिज या सपिंड इंडिविजुअल किसको बोला जाएगा। पिंड आपने सुने होंगे ना, साडे पिंड दा, ठीक है, पिंड मतलब कुल, ठीक है, जिस वंश की आप बात कर रहे हो, लीनिएज की बात कर रहे हो, उसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर पॉइंट ये आता है कि हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955 के सेक्शन 3 के तहत सीधी सीधी ये बात क्लियर की हुई है कि अगर आपकी माताजी की तरफ से देखा जाए, ठीक है, आपकी मम्मी, मम्मी के घर वाले, आपके ननियाल पक्ष वाले, तो उधर से तो 3 जनरेशन्स और आपके पिताजी, ठीक है, पिताजी की तरफ से 5 जनरेशन्स, अगर इन दोनों तरीकों से देखा जाए और वहां पर अगर लड़का और लड़की रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने की कोशिश करें तो वो कहीं ना कहीं सपिंड शादी कहलाती है और उस चीज़ को मोर और लेस बैन किया हुआ है, मना किया हुआ है हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955। इसका मतलब भाई अपने गोत्र की लड़की अपने गोत्र के लड़के से शादी नहीं करनी। इसके पीछे बहुत सारे साइंटिफिक रीजन बताए जाते हैं कि क्यों ऐसा किया जाता है। एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। देखो, अगर आपको कोई चीज़ समाज में इंप्लीमेंट करवानी है, अगर सोसाइटी में कोई भी चीज़ को आप इंप्लीमेंट कराना चाहते हो, तो आपको कहीं ना कहीं कुछ उसको रूल को एनफोर्स करने के मैकेनिज्म फाइंड आउट करने होते हैं। अब एनफोर्स करने के कुछ लॉजिक्स होते हैं, कुछ साइंटिफिक एविडेंस होते हैं, और कई बार आप कुछ लोगों को नहीं समझा पाते हो कि क्यों ऐसा नहीं हो सकता हमारे समाज में, तो ऐसे में फिर उसको धर्म से जोड़ दिया जाता है। तो आपने नोटिस किया होगा कि कब जब कभी भी कोई रिश्ते की बात होती है तो हम गोत्र मंगवाते हैं, बैकग्राउंड के डिस्कशन करते हैं कि हाँ भाई कहाँ से उठे हुए हो, किस परिवार से हो, पिताजी का क्या गोत्र है, माताजी का क्या है, वो सारा जो मैचिंग किया जाता है या फिर उन चीज़ों को अवॉइड करने की कोशिश की जाती है, उसके पीछे एक कारण बहुत इंपॉर्टेंट आता है, वो ये कि अगर वहाँ पर दोनों एक ही पिंड से हो जाएंगे, लड़का और लड़की दोनों शादी करेंगे, तो उनके साथ में प्रॉब्लम आएगी biological, social and psychological. Biological तो कैसे हैं, देखो एक ही लीनिएज से अगर हो, माता की तरफ से अगर 3 जनरेशंस की बात कर लो और पिताजी की तरफ से 5 जनरेशंस की अगर बात करें, तो बोलो वहां पर आपकी जो जेनेटिक आइडेंटिटी है, आपके जीन्स जो हैं वो एक मोर और लेस सेम सी टेंडेंसी वाले होंगे। तो उस परिस्थिति में मान लो कि आपके परिवारों में कोई बीमारी चल रही है तो उस बीमारी का कोई करेक्शन नहीं निकल पाएगा। पता पड़ा लड़का और लड़की ज़्यादा दूरी से नहीं है रिश्ते में और उनके बीच में अगर रिश्तेदारी बन गई तो वो कहीं ना कहीं कुछ बीमारियों के लिए बहुत ज़्यादा खतरा, मतलब एक तरीके से कुछ बीमारियां उनके लिए बहुत ज़्यादा खतरा साबित हो सकती हैं। तो इस तरीके से उनकी बायोलॉजिकल और हेल्थ वाइज बहुत ज़्यादा इश्यूज आते हैं। इसके अलावा सोसाइटी में जब क्लोज रिलेशनशिप में शादियाँ होती हैं तो आपने खुद ने नोटिस किया होगा कि किस तरीके से रिश्तेदार जो हैं वो एक दूसरे की तरफ से हमारे तो ये होता है, हमारे तो ये नहीं होता, वो सारी इक्वेशन डालने के चक्कर में कहीं ना कहीं फैमिली सर्कमस्टांसेस, पीयर प्रेशर के चलते एक सोशल इशू और क्रिएट हो गया और उसका आउटकम आपको साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट में भी देखने को मिलेगा कि लड़की या लड़का कहीं ना कहीं टेंशन में रहते हैं कि रिश्तेदारों को कैसे राजी करें। तो ऐसी परिस्थितियों में ये जो सपिंड शादियां हैं इनको रोकने का जो प्रोविजन है वो हमारे कानून के तहत ये प्रोविजन डाला हुआ है हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955, उसका सेक्शन 3 है, और बैन जो किया हुआ है वो किया हुआ है section fifth of Hindu marriage act of 1955 और उसका फिफ्थ पार्ट है उसके तहत। अब यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्यों हमारे यहाँ पर सपिंड शादियों को रोका गया है। अब Delhi High Court का मुद्दा क्या है वो हम समझने की कोशिश करते हैं। देखो, Delhi High Court में जो केस गया है वो बेसिकली 2007 का एक इशू है जिसमें एक लड़की और एक लड़के की शादी होती है, ठीक है, गर्ल एंड बॉय शादी कर ली इन्होंने। फिर उसके बाद में ये शादी कुछ दिन चलती है और लड़के ने ये एक तरीके से आइडेंटिफाई करने की कोशिश की कि लड़की का गोत्र या लड़की का जो भी रूल रेगुलेशन फॉलो किया जाता है लड़की के परिवार में, और उस, उस उन रूल रेगुलेशन के तहत लड़की की सोसाइटी सपिंड शादी को अलाउ नहीं करती है। तो लड़के ने क्या साबित कर दिया कोर्ट में कि भाई हमारी जो शादी है वो सपिंड शादी है, that means हमारी लीनिएज जो है वो हिंदू मैरिज एक्ट के तहत मदर की तरफ से या फादर की तरफ से, मदर की तरफ से तो 3 जनरेशन के अंदर आ गई और फादर की तरफ से 5 जनरेशन, इनमें से एक इशू को उठा करके और लड़के ने यह साबित कर दिया कि हमारी शादी है सपिंड और लड़की की तरफ सपिंड शादियों को नहीं माना जाता, उनके समाज में नहीं माना जाता, और इसके तहत फिर वो शादी एक तरीके से कैंसिल हो गई, वॉइड डिक्लेयर कर दी गई हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के सेक्शन 5 क्लॉज फिफ्थ के तहत। अब वो लड़की जो है वो इस शादी को बचाने के लिए कोर्ट के चक्कर काटना शुरू करती है। अब उस महिला ने पहले तो केस किया था Delhi High Court में पिछले, प्रोबेबली पिछले साल, ठीक है, तो पिछले साल Delhi High Court ने मना कर दिया, बोला आपकी शादी सपिंड में है, सपिंड की डेफिनेशन के तहत आपकी शादी वॉइड डिक्लेयर की जाती है। फिर उस लड़की ने देखा, उस औरत ने देखा कि ये जो डेफिनेशन आ रही है सपिंड मैरिज की, ये डेफिनेशन कहाँ से आ रही है, तो उसने डिसाइड देखा कि हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955 के तहत ये सारा माजरा उलझ रहा है। तो उस लड़की ने इस पर्टिकुलर सेक्शन को ही चैलेंज कर दिया कि बोले कॉन्स्टिट्यूशनली आर्टिकल 14 का वायलेशन है। अब आर्टिकल 14 आपको पता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू इक्वालिटी की बात करता है आर्टिकल 14। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Hindu marriage act section 5 clause fifth की, तो बोले इसको constitutionally null and void declare करो। पर Delhi High Court के सामने जब ये बात सुनवाई हो रही थी तो 22 जनवरी को Delhi High Court ने क्या कहा कि जी शादियां करते टाइम पर जब आप अपनी खुद की चॉइस आप इंप्लीमेंट कर रहे हो तो उनका प्रॉपर रेगुलेशन होना ज़रूरी है, अदरवाइज आप वो सारे काम करने लग जाओगे जो आपकी इच्छा से हो रहा है। तो ऐसी परिस्थितियों में और जो इलेजिटिमेट शादियां हैं उनको भी कहीं ना कहीं अप्रूवल मिल जाएगा। तो ऐसी परिस्थितियों में Delhi High Court ने बोल दिया कि आपकी शादी, ठीक है, नल एंड वॉइड थी, और ये जो प्रोविज़न है कौन सा, हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955 के तहत जो आपका सेक्शन फिफ्थ उसका क्लॉज 5 जो है उसके तहत जो ये जो आपकी शादियां हैं, ठीक है, जिनको हम सैपिंड शादियां बोल रहे हैं, बोले इनको हम नल एंड वॉइड डिक्लेयर करते हैं और उस चीज़ को हम बिल्कुल भी अब एक तरीके से स्टक डाउन नहीं करेंगे, ये कंटिन्यू रहने वाला है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो यहाँ पर मुद्दा ये आ रहा है कि ये डिसीजन किस बेसिस पर लिया जा रहा है। तो ये देखो डिसीजन लेने का जो प्रोसेस है उसके पीछे लॉजिक बताया जाता है कि जिस समाज से लड़का आता है, जिस समाज से लड़की आती है, उन समाजों के जो भी रीति रिवाज परंपराएं हैं, कस्टम्स एंड रूल रेगुलेशंस हैं, वो क्या सपिंड शादियों को अलाउ करते हैं, तब तो देखो शादी को अलाउ कर दिया जाएगा। पर यहाँ पर वो 2007 वाले केस में लड़के ने क्या साबित कर दिया कि लड़की की तरफ से सपिंड शादियों को अलाउ नहीं किया जाता। इसका मतलब जो कस्टम्स हैं, समाज के जो रीति रिवाज हैं, उनके आधार पर यह डिसीजन लिया जाता है। अब सवाल आ गया कि क्या इसमें कोई छूट है, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि इंडिविजुअल्स के कस्टम्स अगर अलाउ करें तो सपिंड शादियां अलाउड है, अदरवाइज कस्टम्स में अगर अलाउड नहीं है तो शादी नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दी जाएगी। अब देखो कस्टम क्या हो सकते हैं, देखो ऐसे नहीं कि हाँ जी हमने आज ही रीति रिवाज बना दिया, ऐसा नहीं होता। लंबे समय से चलते आ रहे हैं रीति रिवाज हो सक होने चाहिए और उनके पास में लेजिटिमेसी भी होनी चाहिए, एक वैधता भी होनी चाहिए कि सब लोग मानते हों उन कानूनों को, उन रीति रिवाजों को। ऐसा नहीं कि हाँ हमने उठ करके एक फैमिली ने मिलकर के डिसाइड कर दिया कि हमारे हिसाब से तो आज से ये रूल रेगुलेशन है। नो, आप समझो हमारे रीति रिवाज परंपराएं किस तरीके से चलती हैं। एक लंबा समय लगता है उनके एवोल्यूशन में, एक लंबा समय लगता है उसकी एक्सेप्टेबिलिटी बनने में। कहने का मतलब जब एक कस्टम, एक परंपरा फोर्स ऑफ लॉ का स्टेटस ले लेती है कि हाँ जी ये तो ऐसा होगा, तो वो चीज़ कस्टम कंसिडर की जाएगी और कस्टम्स के अकॉर्डिंग ही किसी भी शादी को लेजिटिमेट डिक्लेयर किया जा सकता है या फिर वॉइड डिक्लेयर किया जा सकता है। तो इस तरीके से ये प्रोविजन कोट करते हुए Delhi High Court ने अपनी तरफ से एकदम क्लियर बात बोल दी। अब सवाल ये आता है कि दुनियादारी में क्या स्टेटस है भाई इस तरीके की जो इनसे ये जो सपिंड शादियां हैं इनकी बात करें तो देखो इसकी मोटी मोटी बात है कि यूरोप में फ्रांस की अगर बात करें तो जब नेपोलियन बोनापार्ट का रूल आया था तो वहां पर पीनल कोड लाया गया था, पीनल कोड ऑफ 1810। तो उसमें देखो इस तरीके की शादियों को अलाउ किया था, लिबरल लॉ था वो, नेपोलियनी कोड भी बोला गया था उसके तहत। इसके अलावा बेल्जियम की बात कर लो, पोर्चुगल की बात कर लो, वहां पर भी इस तरीके की शादियों को अलाउ किया हुआ है। इसके अलावा इटली की बात करें तो अगर ये पब्लिक स्कैंडल नहीं है, that means public में कोई भी डिसरप्शन क्रिएट करने वाला इशू नहीं है इस तरीके की शादियां, तब तो देखो उन शादियों को अलाउ किया जाता है। अदरवाइज इस तरीके की जो सेम सेक्स रिलेशनशिप वाली शादियां हैं बोलो उनको अलाउ नहीं किया जाता। और यूएसए में देखो ये जो इंसेस्टुअस मैरिजेज है, सपिंड शादियां हैं, इनको अलाउ नहीं किया जाता। तो इस तरीके से ओवरऑल हमने एक पर्सपेक्टिव समझने की कोशिश की कि एक्चुअल में क्या है ये सपिंड शादियां, Sapinda Vivah, ये मुद्दा क्या है, क्या केस था, पूरा हमने जानने की कोशिश की। और इसी से रिलेटेड प्रीलिम्स यूपीएससी का क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, प्लीज आप कमेंट देकर के आंसर दीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, thank you very much.